नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel NS education पर। 500 प्लस मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन की जो रिवीजन सीरीज आपके आगामी एग्जाम्स को ध्यान में रखते हुए शुरू की गई है, उसका यह पार्ट 21 है। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना, अधिक से अधिक लोगों तक शेयर करना और वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक भी करना है। साथ ही जो हमारा पुराना वीडियो है वह भी अगर आपने नहीं देखे हो तो उनको भी देख लीजिएगा, क्योंकि आपकी जो आने वाले एग्जाम है उनके लिए वह यह जो वीडियो सीरीज हमारे द्वारा स्टार्ट की गई है यह बहुत ही यूजफुल है। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के इस सेशन की और देखते हैं हमारा पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है, चटकोरा नृत्य किस जनजाति द्वारा किया जाता है? चार ऑप्शन आपके सामने, गोंड, भील, कोरकू या पारधी। तो इसका जो सही जवाब बनता है वह बनता है कोरकू जनजाति द्वारा जो चटकोरा नृत्य है वह किया जाता है। देख लेते हैं कोरकू जनजाति से जुड़ी कुछ जानकारी। कोरकू का अर्थ होता है मानवों का समूह। यह जो जनजाति है सतपुड़ा पर्वत क्षेत्रों में निवास करती है। यह मध्य प्रदेश के होशंगाबाद, बैतूल, छिंदवाड़ा, सिवनी जिलों के अनेक गांवों में जो है निवास करती है। कोरकू जनजाति जो है प्रोटो ऑस्ट्रेलाइड मानव समूह का प्रतिनिधित्व करती है। कोरकू जनजाति मुंडा या कोलेरियन जनजाति की एक शाखा है जो राजपूतों को अपना पूर्वज मानती है। तो जो क्वेश्चन है यहाँ पर घुमा के भी आ सकता है कि निम्नलिखित में से कौन सी जनजाति जो कि राजपूतों को अपना पूर्वज मानती है। तो इस प्रकार से भी अगर क्वेश्चन आता है तो उसका भी जो जवाब आएगा वह कोरकू जनजाति ही आएगा। चलिए देखते हैं हमारा अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन देखने से पहले हमारे पास आपके लिए कुछ बुक्स उपलब्ध है, जिसमें कि मध्य प्रदेश सामान्य ज्ञान के 2500 प्लस मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस की एक बुक उपलब्ध है, जो कि आपके आगामी सभी एग्जाम के लिए, चाहे वह mppsc हो, एमपीएसआई हो, कांस्टेबल हो, ग्रुप टू हो, ग्रुप टी थ्री हो, ग्रुप फोर या कृषि विस्तार अधिकारी या कोई सी भी एमपी गवर्नमेंट की एग्जाम हो, उसके लिए जो 2500 प्लस के मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन की जो हमारी बुक है बहुत ही इंपॉर्टेंट है। साथ ही जो करंट आउटलुक है अगस्त का, उसको वह भी जो है जारी हो चुका है और बहुत जल्द सितंबर और अक्टूबर का जो करंट अफेयर्स है वह जारी कर दिया जाएगा। साथ ही कुछ और बुक्स जो कि करंट से ही संबंधित है, जिसमें कि पिछले सिक्स मंथ का जो है करंट अफेयर्स आपको मिल जाएगा। साथ ही अगर करंट अफेयर्स आप मंथली परचेस करना चाहते हैं तो वह भी हमारे पास उपलब्ध है। कुछ और बुक्स है जिसमें कि रामबाण नोट्स है जो कि mp gk से जीके से संबंधित है और इसमें जो है वन लाइनर फॉर्म में जो है आपको mp gk मिलेगा। साथ ही जो है एनसीईआरटी की कंप्लीट समरी है जो कि साइंस की है वह भी हमारे पास उपलब्ध है। तो इसमें से कुछ भी आप परचेस करना चाहते हैं तो ये जो नंबर आपके स्क्रीन पर शो हो रहे हैं यहाँ पर जाकर आप हमसे कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। चलिए देखते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन हमारा, कवि प्रदीप सम्मान की स्थापना किस वर्ष में हुई थी? चार ऑप्शन आपके सामने, उन्नीस सौ बानवे, उन्नीस सौ चौरानवे, उन्नीस सौ तिरानवे या दो हज़ार बारह। तो इसका जो सही जवाब बनता है वो बनता है 2012 में कवि प्रदीप सम्मान की जो स्थापना है वह हुई थी।
मध्य प्रदेश संस्कृति एवं कला विभाग द्वारा कवि प्रदीप की स्मृति में गीत एवं कविता लेखन के क्षेत्र में वर्ष 2012 में जो है यह सम्मान स्थापित किया गया था। तो ये जो सम्मान का स्थापना वर्ष है वह इंपॉर्टेंट बनता है, कौन सा है? 2012। और इसकी स्थापना क्यों की गई थी? तो जो कवि थे प्रदीप, उनकी स्मृति में। इस सम्मान के साथ जो है दो लाख रुपए की नगद राशि भी प्रदान की जाती है। तो जो राशि है और स्थापना वर्ष है यह जो है किसी का कोई भी सम्मान हो उसका इम्पोर्टेंट रहता है। वहीं बात करें कि पहला जो कवि प्रदीप सम्मान है वह किसे दिया गया था, तो वह गोपाल दास नीरज को दिया गया था। और किस वर्ष में दिया गया था? तो 2012-13 में दिया गया था। वहीं जो 2018 का जो कवि प्रदीप सम्मान है वह किसे दिया गया? तो प्रसिद्ध कवि है जिनका नाम है डॉक्टर हरिओम पवार, उनको जो है 2018 का कवि प्रदीप सम्मान दिया गया है। जो हरिओम जी पवार है इनके बारे में तो आप सभी ने सुन ही रखा होगा। अपनी जो देशभक्ति की कविता है उसके लिए यह जो है विश्व भर में विख्यात है। तो चलिए देखते हैं हमारा अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश में तंबाकू उत्पादन में किस जिले का प्रथम स्थान है? चार ऑप्शन आपके सामने, रीवा, सीहोर, सागर या मंदसौर। तो इसका जो सही जवाब बनता है वह बनता है रीवा जिले में। रीवा जिला जो है तंबाकू उत्पादन में मध्य प्रदेश का प्रथम स्थान है। देख लेते हैं इससे जुड़ी कुछ जानकारी। तंबाकू जो है इसका जो वानस्पतिक नाम है वह है निकोटी निकोटियाना। निकोटियाना जो है इसका वानस्पतिक नाम है। तंबाकू जो है सोले सोलेनेसी कुल का पौधा है। इसके लिए उष्णकटिबंधीय जलवायु तथा लाल पीली मृदा उपयुक्त होती है। मध्य प्रदेश में तंबाकू उत्पादन में रीवा जिला जो है उसका प्रथम स्थान है। वही जो है तंबाकू जो है एक नशीला पदार्थ है या जिसको जो है नशा करने के लिए, जो खाने सेवन के लिए जो है इसका प्रयोग किया जाता है। साथ ही जो है अफीम जो है वह भी एक नशीला पदार्थ है, तो इससे जुड़ी भी जानकारी जो है आपको यहाँ पर दे देते हैं। अफीम जो है रबी की फसल है। इस प्रकार यह जो क्वेश्चन है कई बार एग्जाम में पूछा गया गया, गया है कि अफीम जो है निम्नलिखित में से कौन सी फसल है, रबी है, खरीफ है, जायद है या इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो अगर इस प्रकार का क्वेश्चन आपको कोई सी भी एग्जाम में देखने को मिलता है तो इसका जो सही जवाब आएगा वो आएगा कि रबी की फसल है। अफीम जो है रबी की फसल है, जिसका वास, जो वानस्पतिक नाम है वह है पेम्पेवर सोमनीफेरस। पेम्पेवर सोमनीफेरस अफीम का जो है वानस्पतिक नाम है। यह जो है पेपा पेपाविएसी कुल का पौधा है। अफीम के उत्पादन में मंदसौर का प्रथम तथा नीमच जिले का द्वितीय स्थान है। तो देखिए हमने यहाँ पर तंबाकू और अफीम दोनों का डिस्कस कर रहे हैं। तो तंबाकू उत्पादन में मध्य प्रदेश का कौन सा जिला प्रथम स्थान रखता है, तो वह है रीवा। और अगर अफीम की बात करें तो अफीम के उत्पादन में कौन सा जिला जो है प्रथम स्थान रखता है, तो वह है मंदसौर। और अगर द्वितीय स्थान पूछा जाए या सेकंड पोजीशन पूछी जाए आपका अफीम के उत्पादन के मामले में, तो वह जिला है नीमच जिला।
अफीम का जो उपयोग है औषधि निर्माण में किया जाता है। साथ ही गैर कानूनी रूप से इससे जो है ब्राउन शुगर और हीरोइन आदि मादक पदार्थ भी बनाए जाते हैं। राज्य के नीमच जिले में अफीम से औषधि बनाने का जो कारखाना है वह भी स्थापित किया गया है। तो यह थी इस क्वेश्चन से जुड़ी जानकारी। चलिए देखते हैं हमारा अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, टंगस्टन उत्पादन में मध्य प्रदेश के किस जिले का प्रथम स्थान है? चार ऑप्शन आपके सामने, रतलाम, इंदौर, भोपाल या होशंगाबाद। तो इसका जो सही जवाब बनता है वो बनता है होशंगाबाद का जो है इस टंगस्टन उत्पादन में प्रथम स्थान है। देख लेते हैं इससे जुड़ी कुछ जानकारी। टंगस्टन जो है सर्वाधिक गलनांक वाली धातु है। इसका जो उपयोग है स्टील उद्योग, विद्युत बल्ब के फिलामेंट बनाने, घर्षण प्रतिरोधी और लोहे की माटी चादरों को काटने में किया जाता है। टंगस्टन उत्पादन जो होशंगाबाद जिले का प्रथम स्थान है। और होशंगाबाद में भी अगर आपसे जगह पूछी जाए तो वह जगह है आगर गांव। साथ ही यहाँ पर जो है ग्रेफाइट से जुड़ी जानकारी भी आपको बता देते हैं। ग्रेफाइट की प्राप्ति जो है कायांतरित तथा निष् चट्टानों से होती है। मध्य प्रदेश के बैतूल जिले में इसके भंडार जो है पाए जाते हैं। तो टंगस्टन पूछा जाए किस जिले में पाया जाता है, होशंगाबाद। और एक जगह पूछी जाए तो वह है आगर गांव। ग्रेफाइट की बात करें तो यह किस जिले में पाया जाता है, तो यह जो है बैतूल या मध्य प्रदेश का जो बैतूल जिला है वह ग्रेफाइट के भंडार के लिए प्रसिद्ध है। और जो ग्रेफाइट है इसका उपयोग स्नेहक, पेंट, बैटरी एवं पेंसिल आदि उद्योगों में किया जाता है। तो यह थी टंगस्टन और ग्रेफाइट से जुड़ी जानकारी। चलिए देखते हैं हमारा अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, कोटा बैराज बांध किस नदी पर स्थित है? तो चार ऑप्शन आपके सामने, चंबल, नर्मदा, ताप्ती या माही। तो इसका जो सही जवाब बनता है वह बनता है चंबल नदी पर। कोटा बैराज जो बांध है वह चंबल नदी पर स्थित है। देख लेते हैं इससे जुड़ी कुछ जानकारी। यह राजस्थान के कोटा में स्थित एक अवरोधक बांध है। इसका निर्माण कार्य जो है वर्ष 1953 में प्रारंभ हुआ था तथा वर्ष 1960 में पूर्ण हुआ। इस बांध के पास कोटा ताप विद्युत गृह भी स्थापित है। इससे सिंचाई के लिए दो नहरें निर्मित की गई है जिनसे मध्य प्रदेश और राजस्थान में सिंचाई होती है। तो यहाँ पर जो इनके प्रारंभ और जो पूर्ण होने का वर्ष है वहाँ पर आप कंफ्यूजन मत होइएगा। इसका जो प्रारंभ होने का वर्ष है वो 1953 है और पूर्ण होने का जो वर्ष है 1960 है। और इसमें जो है दो नहरें निर्मित की गई है जिनसे मध्य प्रदेश और राजस्थान में सिंचाई होती है। बाईं ओर की जो नहर है वह 124 किलोमीटर राजस्थान में तथा 248 किलोमीटर मध्य प्रदेश में फैली हुई है। इससे दो है जो है दोनों राज्यों की सिंचाई होती है। दाई दाई नहर जो है उससे पूर्वी जिले लाभान्वित होते हैं, जबकि बाई नहर से राजस्थान में सिंचाई होती है जिसकी कुल लंबाई जो है एक सौ अठहत्तर किलोमीटर है। तो यह थी कोटा बैराज से जुड़ी जानकारी और उससे निकली हुई नहरों से नहरों की जानकारी। देखते हैं हमारा अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश बांस मिशन एवं बांस शिल्प विकास बोर्ड का गठन कब किया गया था? तो चार ऑप्शन 2011, 2013, 2014 या 2015। तो इसका जो सही जवाब बनता है वो बनता है दो, 2013 में मध्य प्रदेश बांस मिशन एवं बांस शिल्प विकास बोर्ड का जो गठन है वह किया गया था। देख लेते हैं इससे जुड़ी कुछ जानकारी।
मध्य प्रदेश में बांस उत्पादन अनुसंधान एवं विकास कार्य के लिए 15 जुलाई 2013 को मध्य प्रदेश बांस मिशन एवं बांस शिल्प विकास बोर्ड का जो गठन है वह किया गया था। मध्य प्रदेश के उनतीस जिलों में 925 वन ग्राम है। वर्ष अठारह में भारत के प्रथम ब्रिटिश कालीन वन नीति बोरी अभ्यारण्य होशंगाबाद में लागू की गई है। तो यह जो क्वेश्चन है बहुत बार आ चुका है कि भारत की जो प्रथम ब्रिटिश कालीन नीति या भारत की जो पहली वन नीति है वह मध्य प्रदेश के किस अभ्यारण्य में लागू की गई थी, तो वो बोरी अभ्यारण्य में लागू की गई थी। और जो बोरी अभ्यारण्य है वह किस जिले के अंतर्गत आता है, तो यह होशंगाबाद जिले के अंतर्गत आता है। मध्य प्रदेश में वन विभाग एवं मध्य प्रदेश राज्य लघु वन वनोपज संघ, इन दोनों के द्वारा जो है प्रति वर्ष 2011 से प्रति वर्ष जो है अंतर्राष्ट्रीय हर्बल मेले का आयोजन किया जा रहा है। और जो अंतर्राष्ट्रीय हर्बल मेला है प्रतिवर्ष कहाँ आयोजित किया जाता है, तो भोपाल में आयोजित किया जा रहा है। इसकी शुरुआत कब से हुई थी, तो 2011 से। यह भी सन जो है आप याद रख लीजिएगा। देखते हैं हमारा अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है मध्य प्रदेश का दूसरा जीवाश्म राष्ट्रीय उद्यान किस जिले में स्थित है, तो इसका जो सही जवाब बनता है वह बनता है धार जिले में। धार जिले में जो है मध्य प्रदेश का दूसरा सबसे बड़ा जो जीवाश्म राष्ट्रीय उद्यान है वह स्थित है। धार जिले में बाघ और जोबट नदी के तट पर 11 दिसंबर 2010 को स्थापित किया गया था। तो इसकी जो स्थापना है सन 2010 में की गई थी और इसे 2011 में जो है अधिसूचित किया गया था। यह जो है प्रदेश का दूसरा सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान है। इसका जो कुल क्षेत्रफल है वह eighty nine point सात eighty nine point seven four zero hectare है। तो ये जो eighty nine eighty nine hectare में फैला हुआ है। इसकी जो स्थापना 2010 में की गई थी, अधिसूचित 2011 में किया गया और मध्य प्रदेश का जो है दूसरा सबसे बड़ा जीवाश्म राष्ट्रीय उद्यान है। तो यह थी इस जीवाश्म राष्ट्रीय उद्यान से जुड़ी जानकारी। वहीं बात करें कि जो मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा जीवाश्म राष्ट्रीय उद्यान है वह कहाँ स्थित है, तो वह मंडला में सॉरी वह जो है डिंडोरी में स्थित है। तो यह थी इससे जुड़ी जानकारी। चलिए देखते हैं हमारा अगला क्वेश्चन। जैसा कि डेली दो क्वेश्चन पूछते हैं तो कल के जो क्वेश्चन है उनसे जुड़े उन क्वेश्चन को जो है हम डिस्कस कर लेते हैं। जो कल क्वेश्चन पूछा गया था उसमें से पहला क्वेश्चन था मध्य प्रदेश के किस शहर में तानसेन का मकबरा स्थित है, तो इसका जो सही जवाब बनता है वो बनता है ग्वालियर में। मध्य प्रदेश जो शहर है जो मध्य जो तानसेन का मकबरा है वह यहाँ पर स्थित है, यानी कि मध्य प्रदेश का शहर ग्वालियर, वहाँ पर जो तानसेन है उसका मकबरा स्थित है। साथ ही जो ग्वालियर है यहाँ पर जो झांसी की रानी है उनकी जो है समाधि भी यहीं पर स्थित है। साथ ही उनकी जो अंगरक्षिका थी जिनका नाम था झलकारी बाई, उनकी भी जो समाधि है ग्वालियर में ही स्थित है। ग्वालियर जो है उसे किलो का रत्न या पूर्व का जिब्राल्टर भी कहा जाता है। और हाल ही में जो है इसको जो यूनेस्को है उसके द्वारा जो अपनी हेरिटेज सूची है उसमें शामिल कर लिया गया है। दो शहर है मध्य प्रदेश के, एक है ग्वालियर और दूसरा है ओरछा। इन दोनों को जो है अपनी हेरिटेज जो सूची है उसमें शामिल कर लिया गया है। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। यह क्वेश्चन है, यह भी हमने आपसे कल पूछा था। इसका जो यह क्वेश्चन था कि निम्नलिखित में से किस जनजाति का जो संबंध है कत्था उद्योग से है, तो इसका जो सही जवाब था वह बनता है खेरवार जनजाति का जो संबंध है कत्था उद्योग से है। खैर से जो है कत्था बनाने का कार्य जो है खेरवार जनजाति के द्वारा जो है अधिकतर किया जाता है। यह थे इस क्वेश्चन से जुड़ी जानकारी। देखते हैं हमारा अगला क्वेश्चन। यह जो दो क्वेश्चन आपसे पूछ रहे हैं इसका जवाब आपको हमें कमेंट करके बताना है। क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश के किस स्थान पर जोगेश्वरी देवी का मेला आयोजित किया जाता है? चार ऑप्शन है, चंदेरी, भांडेर, पोरसा या घोघरा। तो इसका जो भी सही जवाब है आपको हमें कमेंट करके बताना है। अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश की सर्वाधिक ऊंची चोटी जिसका नाम है धूपगढ़, जो कि 1350 मीटर ऊंची है, निम्नलिखित में से किस भाग में स्थित है? वह कौन से भाग में स्थित है? मध्य प्रदेश उच्च प्रदेश में या रीवा पन्ना के पठार में, सतपुड़ा मैकाल श्रेणी में या पूर्वी पठार में? तो इसका जो सही जवाब है आप हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो साथियों आज के लिए बस इतना ही, वीडियो यहीं समाप्त होता है। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ अधिक से अधिक लोगों तक इसे शेयर करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा और अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा ताकि जो डेली वीडियो अपलोड होते हैं उसका जो नोटिफिकेशन है आप तक पहुंच जाए। तो बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का।